हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल जाओं अपडेट में इस चैनल पर कवर्णमेंट जॉब्स प्राइबेट जॉब्स के अपडेट लगातर दिये जाते हैं आज आपका जरू है आपके सामने एक नए अपडेट के साथ जो ब दीटेल बेहार पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा ओडेटर की वेकैंसी निकाली गए है जो बेकैंसी का नाम है वो है आपका ओडेटर पंचायती राज डेपार्टमेंट में ओडेटर की वेकैंसी है जी तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएंगे कि बी एस प प्लाई होना शुरू हो जाएंगे और इसकी लास्ट डेट क्या है और इसका कॉस्टन पेपर पैटर्न कैसा रहने वाला है इन सभी बातों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं इस वीडियो में अंत तक और दोस्तों अगर आप हमारी यूट्यूब चैनल पर न चानते हैं कि इसमें टोटल वेकेंसी कितनी हैं तो दोस्तों इसमें सबसे पहले टोटल वेकेंसी जो हैं वो हैं आपकी 373 वेकेंसी हैं और इसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए वेकेंसी निकाली गई हैं और जो पोस्ट का जो पोस्ट नेम है जो पद का जो नाम है वो है आपका auditor 35 राज department और इसमें जो आपकी age limit मांगी गई है वो male के लिए अलग और female के लिए अलग male के लिए जो age limit मांगी गई है वो है आपकी 21 साल से 37 साल और जो female के लिए age limit मांगी गई है वो है आपकी 21 साल से 40 साल अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी qualification और eligibility क्या है तो दोस्तों इसमें जो qualification मांगी गई है वो है आपकी CA या CS या MBA MBA finance और जो आपकी bachelor degree मांगी गई है वो है आपकी commerce में हो या economics में हो या statics में हो या फिर आपकी mathematics में bachelor degree होनी चाहिए अब दोस्तों बात करते हैं category wise vacancy detail category wise किस साबसेश में vacancy दी हुई है तो सबसे पहले दोस्तों आती है general की vacancy जनरल में दोस्तों vacancy है वो है 150 vacancy और EWS में जो vacancy है वो है आपकी 37 vacancy और जो आपकी OBC में vacancy है वो है आपकी 45 और इसके बाद जो OBC female में जो अलग vacancy निकाली हुई है वो है आपकी 11 और इसमें EVC में जो vacancy निकाली हुई है वो है आपकी 69 और जो ST में vacancy निकाली हुई है वो है आपकी 4 तो total vacancy आपकी पूरी मिला कर बनती है 373 vacancy अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी apply करनी की जो fees क्या है तो मैं आपको फिर से बता दूँ कि इसकी जो apply करनी की online apply करनी की डेट है वो है आपकी 21 तारी अक्टूवर 2020 और जो आपकी last date है वो है आपकी 18 नवंबर 2020 तो अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी apply करनी की जो fees है वो क्या है तो दोस्तों जो journal वाले students के लिए है वो है दोस्तों बात करते हैं कि इसका paper pattern कैसा रहता है तो दोस्तों paper pattern में एक है आपके fix subject जो हर किसी के लिए fixed है और एक है आपके लिए variable subject जिसमें आप अपने अनुशार subject चुन सकते हैं तो दोस्तों जो fixed subject है वो है आपके सामाने हिंदी दूसरे नंबर पर है सामाने अध्यन प्रस्ण पत्र फर्स्ट और आपका तीसरे पर है सामाने अध्यन प्रस्ण पर्त्र दुति है तो ये सबी तीनों paper होंगे जो है आपका सामान्य हिंदी है वो है आपका सो अंक का और जो सामान्य अध्यन प्रथम है वो है आपका तीन सो अंक का और सामान्य अध्यन दुती है वो है आपका तीन सो अंक का ये तीनों पेपर तीन घंटे के हैं उसके बाद हैं आपके पास बैकल्पिक प्रशन पत्र इसमें आ उस सब्जेक्ट को चुन कर वो आपका 303 घंटे का सौरी पेपर होगा और इसमें 300 अंक का पेपर होगा इन दोनों पेपर को मिलाकर आपका पूरा पेपर होगा और इसके आधार परी आपकी कटॉफ निकाली जाए तो दोस्तों इस प्रकार से इसकी पेपर डीटेल है तो ऐस ही आगे की अपडेट पाने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल पर बने रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए और जेन स्टूडेंट की ऐलेजबिलिटी CACS MBA bachelor degree in mathematics, statics इन सभी में है तो उनके लिए इस वीडि के साथ तब तक भने रही है हमारे YouTube चैनल पर सब्सक्राइब करें लाइक करिए शेर करें और कमेंट करके बताइए आपको कि ये वीडियो कैसी लगी तो थैंक यूफ और बोचिंग मिलते हैं आपको अगली वीडियो में धन्यवाद